तो पाकिस्तान प्रेम और जिन्ना का जो भूत है साब यह इनका निकल नहीं रहा है यह जिन्ना का भूत जो इनके अंदर भीतर में है पाकिस्तान प्रेम जो है इन्होंने कई बार दर्शा है Congress के leaders Pakistan जाते हैं, हिंदोस्तान की वहाँ बुराई करते हैं, विदेशों में जाते हैं, हिंदोस्तान के बारे में उप्रटांग बूलते हैं मुगलों का इतियास आप हम सबको पता है बेटा बाप को जेल बेठाता है, राच करता है, सबको पता है कौन है क्या है बतीजा चाचा को मारता है राज करता है तो यह आतमताईयों का तो सुभाव राय साथ इनको महान किस रूप में देख सकते हैं इनका काम खाली लूटना खसोटना और वेवचार करना इनका काम रहे तो ऐसे जो आतमताई थे विदेशी आतंकी थे अकबर को नेकर अकबर को वन्होंने दुराचारी बलतकारी बताया और देखिए अकबर महान ऐसा कांग्रेस की सरकारों के समय से कहा जाता था किा अकवर महान हैं जिसने भारत को लूटा खषोड़ा भारत पे कपज़ कि kulland to राज किया तो राज किया तो आतमताई के रूप में और राज किया और जिस प्रकार के अकवर की आचाय तो इसको महान कैसे कए समय थैमाँ अगो Ini फिर महाद कि बचाने के लिए मने जुछ है श्रι हुआ धे ранको कर दिये हैं तो इसलिए इस देश के जिन पॉस जैस को मतर उन्वी। को वही महान है नहीं कि इन आतम ताई हो गया और यहां पर राज किया तो महान मानते नहीं मान तो हमारे अपने पूरवज है जिन्हों ने अपना बलीदान दिया अपने प्राणों को निचावर कर दिया हमारी संस्क्रति हमारी विरासत हमारा अध्यात साथ में हमारे ऐसे पुरोधा जिन्हों ने इस देश को बचाने में अपने आपको सम्रिप्रित कर दिया उन सबकी चर्चा है उन सबकी अध्यान के माध्यम से अध्यान होना चाहिए बच्चों में इतियास की जानकारी होनी च उनकी कोई चर्चा होके उनको महान बता रहे हैं अब देखिए अब ठीक है उनका जो उनको समस्थी जिस आप से उन्होंने बताया लेकिन मेरा मानना यह है कि जितने भी बहार के राजा आये थे यह आक्रमनकारी थे इन्होंने देश को लूटा है और बहुत सारी परंपराए हैं ऐसी जो इनकी वज़े से प्रारम हुई जैसे पिछले समय में हमारे हां सूर्य शाक्षी में सारे धर्माईजन भूआ करते थे जिसमें विवा फेरा इतियादी भी उता था इतियास के जानकारों की अच्छे से पता है कि रात्री फेरे होने का कब से शुरुआत चलन तो बहन वीटियों को बचाने के लिए पुरिये विभार पद्दती रात को छुपके से शुरू ही थी तो इत्थिफाक रखते हैं बातों से कि कहीं ना कहीं कुसको इस प्रकार की गटनाई थी जिस बज़े से हम लोगों अपने विती रिवाज भी परिवरतन करना पड़ा तो यह तो सब आक्रण कारी थे यहां लूटने आये थे इन्होंने हर परकार से लूटा है देश को तो ऐसे लोगों की तो इस देश पर चर्चार मूर्ति और नाम होना ही नहीं चाहिए कोई डिल्ली जाते हैं तो अफवर रोड ये रोड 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 तो पड़ा मन में पेड़ा रहती है इस बात की कि इन लोगों ने तो देश पर राक्रण किया है और इन लोगों के नाम से शेरों के नाम या रोडों के नाम होना ही नहीं चाहिए तो मैं तो निवेदन करूँगा पूरे भार को रोड़ में जितना भी शिक्षा मंत्री हैं जो शिक्षा से सम्मंद रखते हैं उन सबको हमारे पूरवजों का इतियास जिनों ने इस मात्रभूमी को बचाने के लिए काम किया उनकी चर्चां हमारे अध्यनों के मात्यम से पूनी चाहिए ताकि यह हमारी नई पीडी में यह सुभाव में आये कि हमारे पूरवज अपने मात्रभूमी को बचाने के लिए सबसे जो बहुमुल्य चीज़ उसकी जीवन है उस जीवन को ही समर्वित कर दी है हाँ राज्यसभा चुनाव में विजय हासिल हुई कही न कहीं कॉंग्रेस के करनाटक में तो उसकी खुशी ऐसे प्रकार से जाहिर की गई कि कॉंग्रेसियों ने पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगाती है पाकिस्तान प्रेम और जिन्दाब देच बूट यह इनका निकल फूल ना जाप में पाकिस्तान ही वह नों धरट द्रकार के वीजयश शब्द बोलकर कि पाकिस्तान हमारे उनके लिए प्रिय है तो इनके लिए प्रिय हो सकता है हमारे लिए हमारा भारत हमारी मात्रों भी सर्वोपरी है और कहीं न कहीं यह दर्शाता है इनका चाल, चरित और चहरा जो इनका एजेंटा था जिस प्रकार से कश्वीर में महुल बना रखा था और 370 के खिलाब थे जिस प्रकार से राम जी के विरोधी थे, राम जी के मंदिर बनने भी व्यवधान पन करते थे जिस प्रकार से राम सेतु की तोड़ने की बात करते थे जिस प्रकार से सनातन को इन्होंने मलेरिया डेंगु इत्यादी बताया इन्होंने इनके मित्रों ने बताया जिस प्रकार से जो पाकिस्तान से आतंगबादी आकरिया घटनाए घटित किये हिंदुस्तान में उनको बच्चावब बख्ष में उनको फासी ने लगे उनके पक्ष में ये लोग खड़े हो गए तो ये इनका जो प्रेम है दुश्मनों से वो पता चलता है इनका सुभाव पता चलता है तो कॉंग्रेस फ्रेंग जो भारत संकल्प है उसको पूरा करने मे यह अपना योगदान स्वेम दे रहे हैं यह अपनी आउती स्वेम दे रहे हैं ऐसे वाक्य बोल वह इंगा पाकिस्तान प्रेम सब ने देख लिया पुरी दुनिया और भूश्ती कि रिए कि मुगलों का इतियात आप हम सब को पता है बेटा बाप को जेल बैठाता है राज करता है जब को पता है कौन है क्या है बतीजा चाचा को मारता है राज करता है तो यह आतमताईयों का तो सुभाव राय साब इनको महान किस रूप में देख सकते हैं इनका काम खाली लूटना खसोटना और वेवचार करना इनका काम रहा है तो ऐसे जो आतमताई थे विदेशी आतंकी थे इन लोगों का अध्यान या इनको महान बताना मैं इसके बक्ष में नहीं हूँ ऐसे लोगों का तो नाम मार्ग भी जो लिखे हैं वो भी नहीं होना चाहिए ये भारती संस्क्रती में हमारे पुरूजों के इतियास और उससे संबंदित जो चर्चा हैं वही तो अध्यान में हो और वही मार्गों के शहरों के नाम हो तो इसलिए हम तो इनके पक्ष में कत के लीडर्स पाकिस्तान जाते हैं इंदुस्तान की वहां बुरही करते हैं विदेशों में जाते हैं इंदुस्तान के बारे में उट पर टांग भूलते हैं